तो आपका नई ताल वाला भाई भी एक दम मस्त है तो गैज मैं स्वर्विष्टर उत्रहंड की इन हसीन वादियों से फिर से आपके लिए एक नया ब्लॉग लेकर करके आई यह हूं तो चलिए गैज आज के ब्लॉग को भी सुरुगार लेते तो आई आप से कुछ बात करते चलिए फिर सुरुगार करते हैं तो गैज आज का ब्लॉग सुरुगारने से पहले आज के मौसम की बात कर लेते हैं तो जैसे कि आप मेरे बैकरांड में देख रहे हैं पीछे तो मौसमा साफ है कलकी तरह हलके बलके कहीं कहीं पर बादल लगे हुए हैं सुरी देव भी मैं कि आवा था सुबह सपर दुगान में दुगान से सामान लेकर के आया आने के बाद अभी नास्ता गर रहा हूं सुबह अभी देखे बड़ियागर के नास्ते में अभी आज दूद है और बाकी हो गई रोटी और सबजी बड़ियागर जी तो चलिए सबसे पहले तो यह ठेक हो है चाचा चाची लोग भी मम्य बापा लोग विए तो आज मतल लगा रहे कुड़ील में थोले धूपा ही है कर्सा मतल दिगा यृति पापा ने मटल लगान के लिए मंद्धा वापा तो प्लील में गए हुए है और बाकी चाचा चाची लोग अपने काम के कामो मैंने अभी खाना मनाने उससे पहले में बढ़ी है नास्ता गल देता हूं सुबेगा अब बुबु यह कोडिल के बुबु आगे देखिये अभी आज बुबु धारी जा रहे हो नाम से अबने तो गैज अभी समय हो रहा है लगबख तीन साड़े तीन और सुबे के बाद मेरा ब्लॉग का सौंट डिरेक्ट अभी हो रहा है तो गैज अभी मौसम ने एकदम से करवट बदल ली है बादल आदल लगे हैं तगडे वाले और एकदम से ब्लॉग ने भी अपना रुख एड्वेंचरस काईप ब्लॉग आएगा तो जिसमें की मैं आपको लेकर के जाने वाला हूं जो हमारे गाओं का मनलब काफी पुराना क्रिकेट स्टेडियम है जो की गाड़ी खेत में मनलब पढ़ता है तो वहां पे हम जितने भी गाओं के मनलब भाई लोग ते सारे निर्भी है तो वहां पर भी लेकर के जाने वाला हूं आपको चलिए गाज मेरे सारा आप ब्लॉग पर बने रही है और जो भी आप मेरे ब्लॉग पर नए है तो चैनल को सब्सक्राब कर दिजिए बेल आइकन दबा दिजिए तो आपको इसी प्रिकार के फैमिली कंटेंट और ऐसी एड़ेंचरस कंटेंट आपको वीडियो देखने को मेरे चैनल पर मिलेंगी तो चलिए अभी फिलाल लेकर के चलते हैं आपको अपने पुराने क्रिकेट इस्टीडियम और माता के दरबार पर तो चलिए गयज तो अभी देखे अभी मैं हूं अपने धार के रास् सब्सक्राइब तो यहां से होते हुए लेकर के चलता हूं सीधे आपको ग्रांड भी किस्टेरियम और तो ग्राइज फाइनली अभी मैं पहुझे हूं गाड़ी खेट के गढ़ेरी पर जहां पर उस्टेजम बना रखाए जहां पर पीज बना रिखेंगे मैं खिलने के लिए बाकी चलते हैं पीज मैं बस यहां पाद्स कदम और है तो मेरे पीज़ आपको समय दिखाय दे रहा हुगा बहें पर पीछे तो वहीं पर पूरा देल रहते हैं और यहां पर से दिखता है घज पीजी बिगदा लोग में उर्भार वहीत आती दूर दिरास से मतलब ऐसी जगों पे मतलब भाई लोगों ने सब में मिलकर के पीज बना रिखे जिसमें किर्केट होगरा खेलते हैं और बाकी चेक किजिए गायज यहां पर से पूरी आपको किर्केट की जो पीछ हो पूरी पीज दिखेगी तो सामने आपको दिखेगी होगी यह पूरी पीछ है किर्केट की जहां पर हम लोग मैज खिला गाते थे और इसके चार तरब बिलकुल देखिए हरे भरे बांच के पेड़ है कुछ इसकार के पीछ है गायज यहां पर जहां पर मनलब मैज होगरा खेलते हैं हम लोग तो चेक सकते हैं और इतनी एरिया में खुला है पूरा और सामने से गधेरा है इसमें जिसमें बारिस के टाइम में काफी ज्यादा पानी आजाता है और इस जगह में देखें गाइज यहां पर लगाते हैं इस टंप तो आपका पत्थर दिखाए दे रहोगा पत्थर का स्टम्प ल पर देखें आप पहले जो यह गधेरा हुआ गाता था बिल्बूर एकदम देखें यहां पर नीचे को बिल्कुर तरह जैसा धुछा है निचे धलान जैसी दिख रहे हैं तो यहां पर पूरा ऐसा ही मलब हुआ गाता था इसी प्रकार बाद में आपे जितने भाई लोग प किपकेट खेलते कर गें अभी गाइज मैं ही हो यहां पर तो अपनी वीडियो के मात दम से मैं एक्सप्लोर गारा रहा हूं आपको अपना किपकेट का स्टेडियम अपना अपनी पीच अपना गधेरा वह भाई लोग भी देखेंगे तो उनको भी याद आईगी और बाकी गाइज कुछ इस पर का से हाई है देख सकते हैं पूरा मेरे चाल तरब ग्यूद तो यह है यहां का नाम है गाइट तनवानी तो यह तनवानी का गधेरा है यहां पर भाई लोग ने सब ने फोट करके बनाए पीच वह फाइनली गाइज अभी मैं पहुंच गया हूं माता में दखाता हूं जहां पर मंदिर बना रखा है तो यह दिखिया वह कुछ इस पर गारजा यह दिखिए गाइज तो गया तो गया जब फाइनली मैंने माता के दर्संडी कर लिये हैं जहां पर मंदिर है हमारा पुराना वाला काफी समय हो गया इसको बनाए हुए शारे है तो देखिये यह है दुर्गा मैया का मंदिर तो गयाज देखिये यहां पर जिजगा पर मंदिर बना है पूरी चारे तरफ आप हर्याली देख सकते हैं और सबसे बड़ी बात जहां पर मंदिर बना है इस एरिया का इतनी टन्वानी के एरिया का सबसे बड़ा बाच का प यहां पर इस जगह पर हल्वा हल्वा बनाते थे और दिखे ग्याइज अभी आज वह यादे मलब जो भी भाई लोग सारे देखेंगे वीडियो तो उनकी यादे ताजा हो जाएंगी तो गैज अभी माता के दर्संदी हो गए हैं बागी मैंने बता भी दिया आपको यहां के बारे में तो अभी आप फिलार चलताओं में वहीं से गद्रेशी होते हुए मतलब घर को जाओंगा और यहां पर दिखेंगे गैज आपको सामने देखेंगे वहां पर दिख रहा होगा एक तो वह गैज पानी का नौला जहां पर मलब पानी होता है पानी भर करके ले जाते यह दिखिए सामने वहां पर गोला भी चलडा बढ़िया गर्गे अरी-अरी घास और बाकि यहां पर चेक की जिए गाया है देखिए यह है पूरा गदेरा तो इस गदेरे से पानी आता है गया देखिए नल भी लगा रहा है यहां पर और इस जिगर पर दिखाए दे रहा होगा आपको उन्सली बिखाए देखए अंदर महरा को पहाद में आपको इस प्रकार के फान के सौन तो देखने को मिलेंगे हास करके आज करके बरशात के टाइम में हो जैसे कि आप मेरे पीछugen निकल लाफ mo be जो दो पर जो पानि से बलों जाते है और इस पुछा से गड़ों पानी भलता है और जैसी कि मेरे पीछे देख रहे हैं आप पाइप लगाया हूए तो घड़े बनाकर तो फिर यह पानी घरों में या फिर खेतों में दे जाता है लोता है तो तो चैनल को फो कि चचे बारइबो से जादा मैंला पानी बहोंगे दिल नादे में नदी में मिलता है गयज बाकि घर को जाते जाते मेरे को एक चीज और लिखा है तो इसको कर दिखाना चाहा तो यह दिखर गयज यह दे रहा हुगा तो यह मत जिन दिखा यह जमा किस तरह इस परपर मैं यही प्रप्र pólt मतषाद के ताइम मैं जो मसिनों होते हैं कुछ इसी प्रकार से होते हैं इसी प्रकार से निकलते हैं बड़ यह जो मस्रूम ऐसbodキज को ओल्फ है ये अलग उलग प्रकार के होते हैं ये बी तो ये वाला मस्लूल है ये जहरी जाय ये खाने वाला मिलस् проблем जो है वह अलग का होता है तो कभी अगर बलसाठ की तायम में अगर जंगल को जाने का अगर प्लान पना पढ़की तो मैं या जरूर मेलह तो आपको सीधे घर में जा करके मिलता हूं आप तो देखे अभी में फाइनली पहुंच गया हूं घर पे अपने और बाकी अभी का मौसम देखे आप घरमा आते हैं मेरे को काफी बादल भी लग गए हैं तो अभी समय हो गया च्छह साड़े च्छह का फिलाल तो मैं इस के नई वीडियो सबसे बहले आप तक पहुंचते रहें तो गयाइस मैं इस वर विश्टर मिलता हूं आपके फिर सब्सक्राइब नई वीडियो में तब तक के लिए बाई